नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। यूट्यूबर Manish Kashyap को लेकर के इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से। दिल्ली की Supreme Court में आज Manish Kashyap को लेकर के एक अहम मामले की सुनवाई होनी थी, जिसमें Manish Kashyap की तरफ से इस बात की याचिका दायर की गई थी कि उसके खिलाफ अलग अलग राज्यों में जो मामले हैं उसको एक साथ क्लब किया जाए। इसी वजह से जो उसकी नियमित जमानत की याचिका मदुरई हाईकोर्ट में लंबित है, उस याचिका पर भी सुनवाई नहीं हो रही। ऐसा माना जा रहा है कि Supreme Court के फैसले के बाद ही इस मामले पर जो है मदुरई में जो है सुनवाई हो सकती है। लिहाजा Manish Kashyap को लेकर के जो दिल्ली Supreme Court है वहां से बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर ये कि Manish Kashyap का जो मामला था वो आज सुनवाई के लिए लिस्ट नहीं हो पाया, जिसकी वजह से अब उसको और इंतजार करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि bihar और तमिलनाडु के बीच में वहां रह रहे जो बिहारी मजदूर थे उनके कुछ फर्जी वीडियो चलाने के आरोप में Manish Kashyap पर bihar के साथ साथ तमिलनाडु में कई जगहों पर एफआईआर दर्ज है। इसी मामले को क्लब करने की मांग Manish Kashyap की तरफ से की गई थी। bihar में आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से Manish Kashyap समेत कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है और बड़ी बात यह है कि Manish Kashyap के ऊपर आरोप इस बात का है कि दो दो राज्यों के बीच में तनाव को बढ़ाने के लिए Manish Kashyap ने जानबूझ करके फर्जी वीडियो प्लांट किए और उन वीडियो के सहारे जो है वहां पर तनाव या फिर हिंसा भड़काने की कोशिश की गई। आर्थिक अपराध इकाई की इस पूरे मामले की जांच कर रही है और फिलहाल Manish Kashyap जो है तमिलनाडु पुलिस के एक तरीके से कहें कि गिरफ्त में है, क्योंकि bihar से जो तमिलनाडु पुलिस की टीम थी उसको लेकर के तमिलनाडु गई और उसके बाद वहां पर अलग अलग जो एफआईआर हुई है उसके Manish Kashyap के खिलाफ उस मामले पर जो है वो जांच चल रही है। और ऐसे में Manish Kashyap के बारे में खबर थी कि आज Supreme Court में जब ये मामले की सुनवाई होगी तो Supreme Court इस पर विचार कर सकता है कि क्या Manish Kashyap के ऊपर जो आपराधिक मामले हैं उन मामलों को एक साथ क्लब किया जाए जो अलग अलग राज्यों में दर्ज किए गए हैं। Manish Kashyap पर तमिलनाडु की पुलिस ने एनएसए लगा रखा है। ऐसे में जमानत दिए जाने के मामले पर भी Supreme Court के इस आदेश के बाद जो है सहूलियत हो सकती थी। तो बड़ी खबर सामने आ रही है Supreme Court से, जहां पर Manish Kashyap का जो मामला है वो आज सुनवाई के लिए नहीं आ पाया। आपको बता दें कि तमिलनाडु में बिहारियों के साथ कथित मारपीट और हिंसा मामले में फेक वीडियो बनाने और प्रसारित करने के आरोप में Manish Kashyap तमिलनाडु की जेल में फिलहाल बंद है। Manish Kashyap के खिलाफ एनएसए यानी कि रासुका, जिसे नेशनल सिक्योरिटी एक्ट भी कहा जाता है, उसके तहत भी मुकदमा दर्ज किया गया है। मनीष पर देश की सुरक्षा को खतरा पहुंचाने का आरोप लगाया गया है। मनीष पर bihar और तमिलनाडु में कई केस दर्ज हैं और bihar आर्थिक अपराध इकाई में उनके खिलाफ चार एफआईआर दर्ज है, जिसमें मनीष को बेतिया से गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि Manish Kashyap ने बेतिया के एक पुलिस थाने में पहुंच करके सरेंडर किया था। उसके बाद से आर्थिक अपराध इकाई ने Manish Kashyap को जो है लंबे वक्त तक अपने रिमांड में रख करके पूछताछ की थी। उसके बाद Manish Kashyap को तमिलनाडु पुलिस जो है bihar से ट्रांजिट रिमांड पर लेकर के patna से मदुरई गई थी। Manish Kashyap की ओर से Supreme Court में इन सभी मामलों को एक साथ एक जगह चलाने की गुहार लगाई गई थी। इस मामले पर आज सुनवाई होनी थी, लेकिन जो है इस मामले को जो सूची होती है, जो अलग-अलग जो मामले होते हैं, उस सूची में ये मामला आज नहीं आ पाया, जिसकी वजह से ये सुनवाई नहीं हो पाई है। अब ऐसे में ये देखा जाएगा कि आने वाले वक्त में Manish Kashyap ने जो याचिका दायर की हुई है Supreme Court पर में, उस पर सुनवाई होती कब है, क्योंकि इसी सुनवाई के बाद जो है Manish Kashyap जेल में रहेंगे या उनके लिए आने वाले वक्त में राहत हो सकती है, इस पर सबकी नज़र जो है वो, क्योंकि इसी से तब सब कुछ तय होगा। Manish Kashyap फिलहाल मदुरई की जेल में बंद है और वो लगातार जो है जमानत समेत अलग-अलग जो उसके खिलाफ एफआईआर है उसमें जमानत की अर्जी दायर हो रही है, लेकिन क्योंकि मामले अलग-अलग राज्यों के बीच में हैं, लिहाजा Manish Kashyap की तरफ से Supreme Court में याचिका दायर करके इस बात की मांग की गई है कि सभी मामलों को क्लब करके एक साथ एक जगह पर चलाया जाए, ताकि जो, जो आरोपी है उसको एक तरीके से कहें कि राहत हो पाए। और ऐसे में Supreme Court में आज चूंकि मामला लिस्ट में नहीं था, लिहाजा सुनवाई नहीं हो पाई। अब देखना होगा कि ये कब आता है और Manish Kashyap को लेकर के Supreme Court क्या आदेश देता है। फिलहाल जो भी अपडेट होगी देंगे News4Nation पर। नमस्कार।